यदि आप स्टूल का कलर यानि आपकी जो टटी का कलर है उसकी को देख कर उसके आधार पर आप कुछ इंटरपेटिशन कर रहे हैं कुछ डाइग नॉसेज बना रहे हैं कुछ अपने पेट के स्वास्त को गट की हेल्थ को समझने की कोसिस कर रहे हैं तो आप इमीडेटली स्टॉप करिए इस प्रोसेस को ऐसा मत करिए बहुत सारे लोगों ने क्या किया है कि बहुत सारे यूटूब पे वीडियो है कि यूरीन का कलर या स्टूल का कलर इस तरह का है तो ये भ्हांग कर बीमारी हो सकती है ये हो सकता है अलसर हो सकता है कैंसर हो सकता है एक्स वाई जड़ चीजें हो सकती है देखो ये बिलकुल एक इस तरह का सेंसेटिव वाइरल न्यूज है जो बहुत सारे लोगों को परिसा हो सकता है डाइग नौस के लिए लेकिन इस टूल का कलर और यूरीन का कलर केबल 5-10 परसेंट ही कंट्यभ्यूट करेगा किसी भी डाइगन키स को बनाने के लिए किसी इंसान का कोई डाइगनोसिस खाली सूल के कलर पे या यूरीन के कलर पे नहीं बन सकता पहली बात उसके लिए हमें और भी evidence से हैं हमें और भी symptoms से हैं और भी हमें clinical data चाहिए तब जाके हम कोई declaration कर सकते हैं कि आपको ये बीमारी और इसका ये इलाज है अब मैं पेशेंट ने विजिट किया और पेशेंट का सबसे पहले clinic में इंटर होने के साथ ही ये statement था कि मुझे स्टूल में blood आ रहा है और मुझे ulcer या cancer या कोई भयानक बीमारी होगी है पेट के अंदर और ये जो thought था उस इंसान को बहुत ही anxious और anxiety और fear वाला thoughts था उसके साथ तो जब मैंने उस patient से पूछा कि blood है आपके स्टूल में ये कैसे confirm हुआ कि इस सर मैंने देखा बिलकुल red body आई मेरी तो जब मैंने उनसे discuss करके बात किया तो उन्होंने पिछले दो दिन में चुकंदर और गाजर खाया और juice पिया तो चुकंदर और गाजर यादी कोई इनसान खा रहा है और कोई juice यादी पी रहा है जिसमें की wheat root है या फिर आपका tomato है या फिर आपका carrot है या बहुत सारे ऐसे food हो सकते हैं जिसके कारण आपका स्टूल बिलकुल red हो सकता है या black हो सकता है या और दूसरे तरह का color आ सकता है तो स्टूल के color को देखकर उसको आधार मान लेना और अपने को बिमार टिकलेर कर देना और अलसर या फिर cancer मान लेना ये एक बहुत बड़ी मूर्खता है ये एक बहुत बड़ा गलत तरीका है जिससे कि आप खुद अपने को damage कर लेंगे तो ये आपको नहीं करना है जर्नली होता क्या है कि जब हम fear में होते हैं या anxiety में होते हैं या trauma होता है हमारे अंदर तो हमारे internal यानि हमारे अंदर बहुत कुछ चल रहा होता है और जो अंदर चल रहा होता है वो हमें बहार दिखाई देता है इसको दूसरे तरीके से समझिए कि यदि 10 लोग आपको ulcer वाले मिल जाएं तो ulcer के बारे में ही आप बात करोगे ulcer को ही आप पढ़ोगे ulcer को ही आप समझोगे और फिर आप खुद से अपने को ulcer patient डेकलेर कर दोगे यदि 10 लोग आपको cancer वाले मिल जाएं तो फिर आप social media पे cancer के video ही देखोगे और उसी के symptoms को आप associate और अपने से connect करने की कोसिस करोगे तो ये एक गलत तरीका है ये तरीका बहुत जाद है आपको sensitize करेगा anxiety develop करेगा overthinking develop करेगा और आप अपने दिमाग और पेट के स्वास्त को बच से बत्तर कर लोगे इससे आपको फायदा नहीं नुकसान ही होगा तो ये आपको नहीं करना है अब स्टूल को regulate करने वाली जो बात है वो बहुत बड़ी बात हो गई है बहुत सारे लोगों का स्टूल बहुत जादे hard आता है बहुत सारे लोगों को regulate स्टूल नहीं आता है तेको आपका स्टूल को regulate करने वाले बहुत सारे factor होते हैं आपके sleep, आपने कितना liquid लिया, आपने कितना fiber लिया, आपने exercise किया या नहीं किया, nature of food क्या था, बहुत ज़्यादा यदि protein आपके food में जा रहा है, तो भी आपको stool के level पर problem आ सकती है, बहुत ज़्यादा fat आप ले रहे हैं, तो भी आपको problem आ सकती है, यदि कोई hormonal या steroidal preparation य तो आपका जो food है, वो बहुत सारे factor पर निर्धारित करता है, से निर्धारित होगा, जैसे stress, sleep, food, quality of food, और food का क्या ratio था, और food आपने कितनी देर में खाया, चू करके खाया, नहीं खाया, और आपके physical health, mental health, फिर आपकी gut health, यह सब factor decide करते हैं, तो आप stool को tot से देखने के ब जाए, आप दूसरे factor को ठीक करिए, और उसको छोड़ दीजे, जब दूसरे factor ठीक होंगे, तो आपका stool or urine automatically will all right, और आपका gut भी ठीक हो जाएगा, उसके लिए time से खाना काईए, अपने hunger time को समझेए, जब आपको भूग लगे तब बिदने 30 मिनट खाना खालीजे, यदि आपको भूग लग रही है और आप एक दो घंटे तक खाना नहीं खाते या overeat करते हैं, तो फिर आपको problem होगी, food on time, right food, plus food को meditate करिए, खाना अच्छे से चबा के खाईए, पूरी नीज लीजे, अच्छे से liquid diet लीजे, अपने खाने में probiotic, prebiotic और fiber सामिल करिए, natural fruits और vegetable खा तो अचार की जगे हरी चटनी खाईए, हरी चटनी जिसमें लहसुन हो, प्याज हो, हलका अधरक हो, दही हो और सिमला मिर्च हो, तो इस तरह की चटनी आपके digestion को promote कर सकती है, curd सामिल करिए, oats meal सामिल करिए, यदि आपको फिर भी आपका stool वलकी नहीं होता है, तो आप इसब गोल ले सकते हैं, फाइवर के लूप में, और यदि आपको constipation रहता है, तो आप तिरफला, या हरड powder, या तिरफला, या हरड की tablet रात को एक या दो tablet गरम पानी से खा सकते हैं, ये आपको काफी मदद करेगी, और आपका gut का जो स्वास्थ है, naturally fix हो जाएगा, तो social media से आपने को social media से या इधर दर से पूछके, खुद से treat करने की कोशिस मत करिए, otherwise आप बहुत बड़ी परिसानी में फस जाएगे, thank you very much and take care yourself